Hello and very welcome to one and all. तो 100 डेज क्वेश्चन चैलेंज जो आपका है उसका डे 31 के क्वेश्चन हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं। जब मैं आपके साथ ये क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूँ डे 31 का, तो डे 32 के क्वेश्चन अपलोड हो गए हैं IFAS के ऐप में। आप सब जाइए, IFAS का ऐप उम्मीद है आपने डाउनलोड किया होगा, नहीं किया है तो डाउनलोड कर लीजिए, या फिर I F S online dot com website पर जाके रजिस्ट्रेशन करके लर्न फ्री सेक्शन में जाके आप इस टेस्ट को दे सकते हैं। जल्दी से मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि 100 डे क्वेश्चन चैलेंज क्या है। आप IIT JAM का एग्जाम आपको पता है कि फरवरी में एग्जाम होता है, तो अभी काफ़ी दिन है। वैसे काफ़ी दिन के चक्कर में कभी कभी क्या होता है कि हम काफ़ी दिन से निकलते भी जाते हैं तो हमें पता ही नहीं चलता है। इसलिए हम लोग 100 डे चैलेंज करें ताकि आप उसके टच में रहें, क्वेश्चन प्रैक्टिस करते रहें, आप जो आपका सिलेबस है उसके टच में रहें, आपकी प्रिपरेशन और बेहतर हो सके, है ना। तो फ्री में बिल्कुल आप इन टेस्ट को दे सकते हो। हर एक रोज एक टेस्ट अपलोड होता है साढ़े आठ बजे, है ना। तो आप दे, टेस्ट दे सकते हो। फिर उसके बाद में अगले दिन हमारे इसी यूट्यूब चैनल पे हम क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, जो लास्ट टेस्ट था उसके क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। जैसे कल जो है आपका टेस्ट हुआ था टेस्ट 31, उसके क्वेश्चन अभी हम डिस्कस करेंगे। और टेस्ट 32 आपका अपलोड हो चुका है, आप जाके दे सकते हो, साढ़े आठ बजे आपका अपलोड हो जाता है। तो डे 31 का पहला क्वेश्चन जो आपका था वो ये था कि let S3 S3 be the group of all the permutations on the three symbols with the identity element E, then the number of element in S3 that satisfy the equation x square equals to identity. मतलब S3 में ऐसे कितने एलिमेंट हैं जो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेंगे। X square equals to identity का क्या मतलब है कि order of x will divide 2। इसका मतलब क्या है कि order of x is equals to 1 और 2, या तो 1 होना चाहिए या फिर 2। 1 ऑर्डर का वैसे हमें पता है कि एक एलिमेंट होता है और 2 ऑर्डर के S3 में 3 एलिमेंट होते हैं, अगर आपको पता है। तो आंसर इसका कितना हो गया, 4, 1 प्लस थ्री इक्वल्स टू फोर। अब शायद आप लोगों को ना पता हो कि S3 में दो ऑर्डर के तीन एलिमेंट होते हैं, तो S3 के टोटल एलिमेंट आपको पता है। टोटल एलिमेंट में भी आप देख सकते हो, वैसे टू ऑर्डर के साइकिल डिकम्पोजिशन से भी एलिमेंट निकाले जा सकते हैं। तो छोटा ग्रुप है तो क्यों इतना मेहनत करना। One two three, one three two, right, one two and then one three comma two three, ये आपके जो है टोटल एलिमेंट है। इसमें ये आपके तीन एलिमेंट ऑर्डर 2 के हैं, ये आपके ऑर्डर 3 के हैं। इनका कितना ऑर्डर है, ऑर्डर 2, और यही अपने को चाहिए। ये ऑर्डर 3 के हैं, ऑर्डर 3, तीन लेंथ के साइकिल है तो ऑर्डर 3 हो जाएगा। और ये आपका ऑर्डर 1 का है, ऑर्डर 1 का, तो अपने को ये चाहिए और ये चाहिए। एम एल के कितने हो गए, 3 और एक 4 element, right. So answer D is the correct option for this question. D आपका करेक्ट था, कमेंट करके आप बता भी सकते हो कि आपने डी ही किया था इसका आंसर, नहीं किया था तो आपका गलत हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, let G be a group of order 49। 49 order के ग्रुप के बारे में इनमें से कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट होगा ये आपको बताना था। 49 को अगर आप ब्रेक करोगे तो 49 is actually 7 square, right. 7 कैसा है, प्राइम नंबर है, 7 इज प्राइम, राइट। और पी स्क्वायर ऑर्डर का ग्रुप हमेशा कैसा होता है, अबीलियन होता है। पी स्क्वायर ऑर्डर का ग्रुप कैसा होता है, अबीलियन। क्यों होता है उस पर जल्दी से बात कर लेते हैं। देखिए अगर मैं लेट से इन जनरल प्रूफ कर लेते हैं, if let me say order of G is equals to p square comma p is prime, p is prime, then center has p is prime, then center has all the p square element, सारे सेंटर में ही एलिमेंट आ जाते हैं, right. Let me consider here yf, let me say let order of G be, let me say order of G is equals to p square where p is prime. अब हमें क्या दिखाना है कि सेंटर ऑफ G में p स्क्वायर एलिमेंट होंगे, right. Centre of G group के ऑर्डर को डिवाइड करता है तो p स्क्वायर को डिवाइड करेगा। इसका मतलब क्या हो गया कि order of centre of G is equals to one P और पी स्क्वायर, या तो वन एलिमेंट होगा या फिर पी या फिर पी स्क्वायर एलिमेंट हो गया। देखिए पी स्क्वायर एलिमेंट अगर हो गया देन वी आर डन, उसमें कुछ प्रूफ ही नहीं करना है, फिर तो पूरा अबेलियन ग्रुप हो गया। वन हो नहीं सकता, ये आपको पता होना चाहिए कि p to the power k order के ग्रुप में हमेशा एक से ज्यादा एलिमेंट होते हैं। तो बचा कौन सा ऑप्शन, p। P हम दिखा सकते हैं कि ये कॉन्ट्राडिक्शन से कि ये हो नहीं सकता पॉसिबल। अगर आप लेट मी राइट, पहले तो इसके लिए आप इंफॉर्मेशन लिख लीजिए कि if let me say order of G is equals to p to the power k, then then center of G has, the cardinality of the center of G is greater than or equals to p, p या उससे ज्यादा एलिमेंट होते हैं, राइट। तो वन तो आपका इसलिए कैंसिल हो गया। अगर मैं कंसीडर करता let's say if order of G, order of center of G, if order of center of G is equals to P, right, then अगर आप order of G by Z G इसका ऑर्डर निकालते ग्रुप का तो कितना आता, order of G upon order of centre of G, P square upon P, तो कितना आ जाता P, and this is a contradiction, क्योंकि G बाई जेड जी कभी भी नॉन ट्रिवियल साइक्लिक ग्रुप नहीं हो सकता। प्राइम ऑर्डर का ग्रुप कैसा हो जाएगा, साइक्लिक, और नॉन ट्रिवियल साइक्लिक ग्रुप हो नहीं सकता। जरूरत नहीं थी, बस इतना आपको पता होना चाहिए कि 49 ऑर्डर का ग्रुप कैसा होता है, अबेलियन होता है। Implies that G is abelian, G is abelian. अगर आपको पता है तो प्रूफ की कोई जरूरत नहीं है। पी स्क्वायर ऑर्डर का ग्रुप हमेशा अबेलियन होता है, तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो गया। जी इज साइक्लिक, ये गलत है, आपको नॉन साइक्लिक ग्रुप मिल सकता है। G seven cross G seven, Z seven cross Z seven ले लीजिए, ये फोर्टी नाइन ऑर्डर का ग्रुप है और इसमें कोई भी फोर्टी नाइन ऑर्डर का एलिमेंट नहीं है, तो ये नहीं हो सकता। जी इज नॉन अबेलियन है तो गलत हो ही गया क्योंकि ये करेक्ट है। Centre of G has order seven, ये भी गलत है। Centre of G will have all element forty nine, सारे एलिमेंट सेंटर में ही आ जाएंगे अगर एबिलियन ग्रुप है, right. So option A is the correct option for this question. उम्मीद है आपने इसका आंसर सही किया हो, नहीं किया था तो बताइएगा मुझे क्यों नहीं किया था, क्या प्रॉब्लम था, या फिर अगर ऐसा कुछ है जो आपको लगता है कि आपने कुछ मिस कर दिया था तो वो भी आप कमेंट करके बता सकते हो। Let G be a finite group of order 200, 200 order का एक फाइनाइट ग्रुप है, then the number of subgroups of G of order 25 is, तो 25 ऑर्डर के कितने सबग्रुप्स होंगे उसमें, ये अच्छा क्वेश्चन है और इसमें साइलो से आप आसानी से कर सकते हो क्योंकि 200 ऑर्डर के ग्रुप के बारे में तो कुछ नहीं पता है, ऑर्डर पता है केवल, और ऑर्डर जब भी पता हो केवल तो साइलो थ्योरम यूज करना चाहिए क्योंकि साइलो थ्योरम से ही आप बना सकते हो, बहुत ज्यादा कुछ और नहीं आप अप्लाई कर सकते हो। तो ऑर्डर ऑफ जी हमें कितना दिया है, टू हंड्रेड। टू हंड्रेड को अगर मैं ब्रेक करूँ तो कितना मिलेगा आपको, हंड्रेड is two square into five square, पर अपने को चाहिए two square into five square, है ना। ये हो गया हंड्रेड, पर चाहिए अपने को टू हंड्रेड, तो एक टू एक्स्ट्रा होगा, मतलब two cube into five square. मैं फाइव स्क्वायर पहले लिख लेता हूँ into two cube which is nothing but eight, ऐसे लिख लो, राइट। तो ट्वेंटी फाइव, फाइव की पावर कितनी है हाईएस्ट, टू, तो फाइव की जो पावर टू हाईएस्ट है, अगर मैं आपसे पूछूं कि साइलो फाइव सब ग्रुप का ऑर्डर कितना होगा, five to the power two which is twenty five, है ना। साइलो फाइव सब ग्रुप क्या होगा, P की फाइव की जो हाईएस्ट पावर ग्रुप के ऑर्डर में अवेलेबल है उस ऑर्डर का जो ग्रुप होगा उसको क्या बोलते हैं, साइलो पी सब ग्रुप। तो एक्चुअली जो ट्वेंटी फाइव ऑर्डर का सब ग्रुप है वो एक्चुअली साइलो पी सब ग्रुप है, right. Let me write it, twenty five order sub group, order sub group of G is Sylow P sub group, Sylow five sub group, Sylow five sub group, वो एक्चुअली साइलो फाइव सब ग्रुप है। तो हमें ट्वेंटी फाइव ऑर्डर के सब ग्रुप निकालें या फिर हम क्या करें, साइलो फाइव सब ग्रुप्स निकाल लें, एक ही बात है। So if I denote, let me say N five denotes the number of five Sylow sub groups, तो एन फाइव दो चीजें सेटिस्फाई करेगा, एक तो एट को डिवाइड करेगा, N five will divide eight, and N five को अगर मैं पाँच से डिवाइड करूं तो रिमाइंडर कितना मिलेगा, वन, मतलब N five is congruent to one modulo five. ये दोनों कंडीशन चाहिए। तो अगर मैं केवल इस कंडीशन की बात करूं, एन फाइव एट को डिवाइड करेगा, एट को कौन कौन डिवाइड करता है, वन टू फोर एंड एट। अब इनमें से हमें वो नंबर्स चाहिए जो पाँच से डिवाइड करने के बाद रिमाइंडर वन दे। क्या एट देगा? नहीं देगा। फोर देगा? नहीं देगा रिमाइंडर वन। टू देगा? नहीं देगा। तो कौन बचा है, N five is equals to one. One is the only number which gives the remainder one when divided by five. इसका मतलब क्या करेक्ट हुआ, वन करेक्ट हुआ। ट्वेंटी फाइव ऑर्डर का यूनिक सब ग्रुप होगा दो सौ ऑर्डर के ग्रुप के पास। इसका मतलब वो नॉर्मल भी होगा। अगर कोई क्वेश्चन आपसे पूछे कि ट्वेंटी फाइव ऑर्डर का नॉर्मल सब ग्रुप होगा, yes it is a normal sub group. A Sylow subgroup is normal if and only if it is unique. So option A was the correct option for this question. क्या ये आपने करेक्ट आंसर किया था, ये बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चार नंबर क्वेश्चन क्या था, let G be a cyclic group of order six. ये तो आसान हो गया, राइट। सिक्स ऑर्डर का साइक्लिक ग्रुप है, इसका मतलब जेड सिक्स क्या आइसोमॉर्फिक है, ठीक है, क्योंकि कोई भी एन ऑर्डर का cyclic group, finite n order का साइक्लिक ग्रुप जेड एन के आइसोमॉर्फिक होता है, ठीक है। Then the number of elements G belongs to G such that G is generated by G. So actually we need to find the number of generators of a cyclic group of order six, and we all know that number of generators in Zn, number of generators in Zn, number of generators in Zn is equals to phi n. कितने जनरेटर्स होते हैं? Phi n. Euler totient function phi क्या देता है? Numbers which are relatively prime with n from one to n minus one, right? So numbers are, let me say, number of generators, number of Generators of Z6 is equals to generators of Z6 is equals to 5 6, 5 6 is how much, 5 2 into 5 3, right? दोनों प्राइम नंबर्स हैं, so this is 1 into 2 which is equals to 2। तो दो जनरेटर्स होंगे केवल। Option D is the correct option. 6 order के साइक्लिक ग्रुप के पास कितने जनरेटर होंगे? 2। Option D is the correct option for this question. Next question देखो, question number 5। The number of elements of order 5 in the symmetric group S5 is, S5 में 5 ऑर्डर के कितने एलिमेंट्स होंगे, यही पूछा है, number of elements of order 5। तो 5 ऑर्डर के कितने एलिमेंट होंगे S5 में? S5 में जो 5 लेंथ के साइकिल्स होंगे, 1 2 3 4 5, इस टाइप के जितने भी साइकिल्स होंगे, मतलब जिनका साइकिल डिकम्पोजिशन क्या होगा, 5, सिंपली 5, राइट। वो एलिमेंट क्या होंगे, ऑर्डर 5 ऑर्डर के एलिमेंट होंगे। और 5 ऑर्डर के कितने एलिमेंट बनते हैं एस एन में? एन लेंथ की अगर साइकिल कोई पूछे तो simply you can find the n minus one factorial. Let me write it, number of cycles, number of cycles of length n, length n in Sn is equals to n minus 1 factorial, right? तो 5 ऑर्डर के कितने एलिमेंट हो जाएंगे, implies that number of elements of order 5, number of elements of order 5 in S5 is equals to 5 factorial upon 5। चाहे ऐसे करिए, वो ये कहाँ से आया, ऐसे ही है, n factorial upon n होता है, which is n minus 1 factorial, which is 4 factorial, 4 factorial is 24। Let me write 4 into 4 factorial, मतलब 4 into 3 into 2 into 1, right? 4 3 जा 12, 2 जा 24, 24 is the correct answer, मतलब ऑप्शन बी आपका इसका करेक्ट ऑप्शन था, ठीक है। अब आप कमेंट करके मतलब बताइएगा कि आपने कितने 5 में से करेक्ट आंसर्स किए थे, ठीक है। एंड उसके साथ में क्वेश्चन आपको पहले ही स्टार्टिंग में मैंने बताया कि आपके 8:30 बजे ही आपके क्वेश्चंस नेक्स्ट जो आपका 32 टेस्ट नंबर है वो अपलोड हो गए हैं, और जो टेस्ट नंबर 32 है उसके सॉल्यूशंस हम कल देखेंगे, सेम टाइम पे आपको वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन सॉल्व करिए, रजिस्ट्रेशन कर लीजिए ऐप पे या फिर वेबसाइट पे जाके और क्वेश्चन सॉल्व करिए। उसके साथ में आपका IFAS का ऐप, वहाँ से आप टेस्ट तो दे ही सकते हो, उसके साथ में ये सारी चीज़ें भी बिल्कुल फ्री में एक जगह पे आपको मिल जाती हैं, जिससे आप एग्जाम की प्रिपरेशन और बेहतर तरीके से कर सकते हैं। तो IFAS का ऐप आपके लिए मस्ट है, आपको डाउनलोड कर लेना चाहिए, ठीक है। So this is all about this video. मिलते हैं फिर कल के वीडियो में कल के सॉल्यूशंस के साथ। Thank you everyone, happy learning, take care and bye bye.